Hello dosto, aaj ke video में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने mobile ko full reset kaise kare. दोस्तों, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, Oppo, Vivo, Mi, Samsung, दोस्तों तरीका सब में सेम होता है, बस फीचर्स अलग होते हैं। दोस्तों, mobile ko full reset करने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं कि जैसे आप अपना मोबाइल किसी को सेल कर रहे हैं तो उसको फुल रीसेट करके देंगे, या मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो हमें उसको फुल रीसेट करना है। पर बट दोस्तों, mobile ko full reset करने से पहले हमें कुछ बातों का कुछ बातों की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों, mobile ko full reset करने से पहले आप अपना पूरा बैकअप ले लें, आपके जो भी फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट्स वगैरह हैं। उसके अलावा जो दोस्तों मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमें मोबाइल को फुल रीसेट करने से पहले हमें अपने मोबाइल की जीमेल आईडी और पासवर्ड का पता होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, जीमेल आईडी तो मोस्टली सभी को पता चल जाती है, प्ले स्टोर में ऊपर शो करती है, बट हम पासवर्ड वगैरह भूल जाते हैं। तो आप अगर अपने मोबाइल को फुल रीसेट कर रहे हैं तो अगर आपने आपको जीमेल आईडी और पासवर्ड पता नहीं है और आपने अपना मोबाइल को फुल रीसेट कर दिया है तो वो जीमेल की आईडी पे जाके रुक जाएगा और फिर आपको अपने मोबाइल को सर्विस सेंटर ले जाके फुल रीसेट करवाना पड़ेगा और वहाँ आपको चार्जेस वगैरह पे करने पड़ेंगे। दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल को फुल रीसेट कर रहे हैं और आपको उसमें से जीमेल आईडी को हटाना है तो उसके लिए दोस्तों मैं आपको ले जाता हूँ। सबसे पहले आपको सेटिंग पे जाना है। सेटिंग के बाद दोस्तों स्क्रॉल करके आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे दोस्तों आएगा अकाउंट्स एंड बैकअप का ऑप्शन, उस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको दिखाई देगा मैनेज अकाउंट, और यहाँ पे दोस्तों जितनी भी आपके फ़ोन में जीमेल आईडी लॉगिन होंगी तो वो शो कर देंगी। जैसे मेरे इसमें एक जीमेल आईडी लॉगिन है, वो शो कर रही है, मैं उस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन आ जाएगा रिमूव अकाउंट का। तो आप यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे। अगर आपको इसका पासवर्ड पता नहीं है तो आप इसको यहाँ से रिमूव कर दीजिए और फिर उसके बाद फुल रीसेट कर दीजिए, तो फिर वो आपकी जीमेल आईडी पे जाके नहीं रुकेगा। तो यहाँ से दोस्तों हम इसको रिमूव कर देंगे तो आपकी जीमेल आईडी हट जाएगी। और अगर आपको जीमेल आईडी, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड पता है तो आप इसको यहाँ से रिमूव मत करिए, नॉर्मली फुल रीसेट कर दीजिए। तो दोस्तों ये तो हो गया कि हम अपनी जीमेल आईडी को यहाँ से कैसे हटाएंगे। दूसरा, अब दोस्तों हम बात करते हैं कि हम अपने मोबाइल को फुल रीसेट कैसे करेंगे। उसके बाद दोस्तों मैं बैक लेता हूँ और यहीं स्क्रॉल पे लेके जाना है आपको, और सर्च में दोस्तों किसी भी कंपनी का मोबाइल हो आप सर्च में रीसेट लिख देंगे।
आप रीसेट लिख लिख देंगे दोस्तों तो यहाँ देखिएगा आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देगा फैक्ट्री डाटा रीसेट। आप दोस्तों उस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे दोस्तों आ जाएगा फैक्ट्री डाटा रीसेट का ऑप्शन, उस पर क्लिक कर देंगे और स्क्रॉल करके नीचे ले जाएंगे दोस्तों। जी दोस्तों, यहाँ पे आपको रीसेट का ऑप्शन दिखाई देगा। अब यहाँ पे आप रीसेट कर देंगे तो आपका फ़ोन पहले जैसा, जैसे आप नया फ़ोन परचेस करते हैं तो बिल्कुल फ्रेश हो जाता है, उसमें कुछ नहीं रहता, आपके सारे ऐप्स वगैरह जो भी आप डाउनलोड करके रखते हैं सब कुछ हट जाएगा। तो आप इसको यहाँ से रीसेट कर देंगे दोस्तों तो आपका Phone Full Reset हो जाएगा। हालांकि दोस्तों मैं इसको फुल रीसेट यहाँ पे नहीं करूँगा क्योंकि मैंने तो ये सब वीडियो बनाने के लिए आपको बताया है। तो दोस्तों आप अपने mobile ko full reset इस तरीके से कर सकते हैं। आपके पास किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, ओप्पो, वीवो, सैमसंग, एम आई, तो दोस्तों तरीका लगभग सब में सेम है, बस थोड़े फीचर अलग हो, अलग हो जाते हैं। बस आप मोबाइल को फुल रीसेट करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखिए। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you दोस्तों।